Hello students, class 11th accountancy unit third accounting equation हमारा चल रहा है, जिसमें हम लोगों ने एग्जाम्पल नंबर नाइन को सॉल्व, एग्जाम्पल नंबर नाइन हम सॉल्व कर रहे थे और ये हम लोगों ने ट्रांजैक्शन नंबर थर्ड तक इसे छोड़ दिया था। अब हम इसे कंटिन्यू करेंगे एग्जाम्पल ट्रांजैक्शन नंबर फोर से। चलो स्टार्ट करते हैं, क्या कहता है, इसे हटाते हैं। चलिए क्या कहता है transaction number four, goods costing twenty thousand sold for rupees twenty four thousand on credit. तो goods costing twenty thousand, goods costing rupees twenty thousand sold for rupees twenty four thousand, और यहाँ लिख लो ऑन क्रेडिट यहीं पे। तो क्या कहने का मतलब है क्वेश्चन का, ये है बिजनेस। हम जो भी बात करेंगे बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से ही बात करेंगे। और बिजनेस में बताइए कितना अभी स्टॉक है जिसे हम बेच सकते हैं, यानी अनसोल्ड गुड्स अभी कितना है, स्टॉक कितने का है, नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ का स्टॉक है, नब्बे हज़ार रुपये का स्टॉक है जिसे अभी हम बेच सकते हैं। क्या कह रहा है कि ये भी कॉस्ट पर है नब्बे हज़ार, और कहता है कि बीस हज़ार रुपये का सामान बेचा गया है, यानी इस नब्बे हज़ार में से नब्बे हज़ार में से अभी कितने का सामान बेचा गया है, बीस हज़ार रुपये के कॉस्ट का सामान बेचा गया है। तो बीस हज़ार रुपये निकल गया, जो अनसोल्ड गुड्स था, जो स्टॉक था मेरा नब्बे हज़ार, उसमें से बीस हज़ार रुपये का, बीस हज़ार का स्टॉक निकल गया। तो माइनस कर देंगे कितना स्टॉक में से, ट्वेंटी थाउजेंड हम माइनस कर देंगे। नब्बे हज़ार था, अब इसमें से हम बीस हज़ार रुपये का स्टॉक जो है वो बेच रहे हैं, तो बीस हज़ार रुपये माइनस कर देंगे। ठीक है, अगर हम कैश में बेचते तो हम कैश जो है, अगर आ, कैश में बेचते तो स्टॉक यहाँ पर बेच रहे हैं ना, तो स्टॉक कम हो गया और कैश हो जाता है यहाँ पर प्लस ट्वेंटी थाउजेंड।
सामान बेचते स्टॉक कम हुआ और एसेट क्या हो गया, इंक्रीज हो गया, यानी कैश जो है यहाँ पे इंक्रीज करता ट्वेंटी थाउजेंड से। लेकिन कहीं भी ऐसा नहीं कहा, यहाँ पे कहा है कि कैश में नहीं बेचे हैं और जाहिर सी बात है कि जो बीस हज़ार का सामान है वो कॉस्ट पे है तो हम इसको प्रॉफिट पे भी बेचेंगे। अगर कॉस्ट प्राइस पे बेच देंगे ठीक है, अगर क्वेश्चन बोलता है तो यहाँ पर बीस हज़ार स्टॉक माइनस कर देंगे, बीस हज़ार पे कैश प्लस करेंगे। लेकिन कोई बेवकूफ़ बिजनेसमैन ही होगा जो बीस हज़ार के सामान को मार्केट में बीस हज़ार में बेचता है, ऐसा कोई करता नहीं है, क्योंकि बिजनेस करा ही जाता है प्रॉफिट के लिए। कोई भी बिजनेस, चाहे सोल प्रोप्राइटरशिप का बिजनेस हो, पार्टनरशिप का बिजनेस हो या कंपनी जो आपका बिजनेस है, कोई भी बिजनेस आपका प्रॉफिट के लिए काम करता है और प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन ही जो है वो किसी भी बिजनेस का एम होता है। तो प्रॉफिट कैसे होगा? प्रॉफिट तो सामान बेच करके होगा, तो कॉस्ट प्राइस से बेचेंगे तो प्रॉफिट नहीं होगा, जाहिर सी बात है कॉस्ट प्राइस से ऊपर बेचा जाएगा। तो यहाँ पर कहा गया क्वेश्चन में कि कितने का सामान, बीस हज़ार का सामान बेचा कितने में गया, चौबीस हज़ार रुपया में बेचा गया। तो इसका मतलब कि प्रॉफिट कितना लिया गया, प्रॉफिट लिया गया चार हज़ार रुपया, ठीक है, चार हज़ार का प्रॉफिट हुआ और चौबीस हज़ार रुपये सेलिंग प्राइस हुआ, यानी सामान जो है वो बेचा गया चौबीस हज़ार में। बताइए, अगर कैश में होता तो चौबीस हज़ार प्लस करते हैं और कैपिटल में चार हज़ार रुपये वहाँ पे प्लस करते हैं, क्योंकि profit is a source of additional capital. तो सबसे पहले कैश में बेचे या क्रेडिट में बेचे हम सामान को, सामान तो हमारे पास से बीस हज़ार का चला गया। इसके बाद आइए प्रॉफिट पे। Profit is a source of additional capital. Profit ही जो है वो कैपिटल को इंक्रीज करता है, बढ़ाता है। तो चार हज़ार का जो प्रॉफिट है वो हम कैपिटल में ऐड कर दिए हैं। पहले जो हो रहा है वो देखते जाते हैं। और अभी जो है हम सामान बेचे हैं तो सामने से हमको पैसा मिलना है, जिसे हम सामान बेचे हैं ये बिजनेस को नियर फ्यूचर में चौबीस हज़ार रुपये देगा नियर फ्यूचर में। तो बिजनेस के पास पैसा आने वाला है नियर फ्यूचर में और सामने वाला जो है बंदा वो पैसा देगा। तो वो लेनदार नहीं है बल्कि देनदार है, क्योंकि बिजनेस को पैसा देगा। तो ये हो गया बिजनेस के लिए डेटर्स, डेटर। तो देखिए यहाँ पर डेटर ऑलरेडी यहाँ पर है, सामने से चौबीस हज़ार रुपये देगा, तो पहले से एक लाख रुपए देने को तो तैयार ही है, एक लाख रुपए तो आएगा ही डेटर से। अब और कितना आएगा, चौबीस हज़ार रुपये, तो प्लस कर देंगे चौबीस हज़ार रुपये यहाँ पर डेटर में प्लस कर देंगे। कैश आता तो कैश प्लस करते चौबीस हज़ार, डेटर यहाँ पे इंक्रीज नहीं होता। अच्छा, तो देखिए स्टॉक डिक्रीज हो गया, डेटर आपका इंक्रीज हो गया, और जो प्रॉफिट हुआ वो कैपिटल में ऐड कर दिए। अब आप कहोगे कि यहाँ पर तो उधार में सामान बेचा गया है तो चौबीस हज़ार रुपये बिजनेस को तो मिला नहीं, इसीलिए कैपिटल डेटर में तो हम चौबीस हज़ार रुपये ऐड किए क्योंकि सामने से चौबीस हज़ार मिलना बाकी है बिजनेस को, लेकिन पैसा मिला ही नहीं तो हम कैपिटल में चार हज़ार रुपये क्यों ऐड कर दिए। पैसा मिलेगा तब हम कैपिटल में ऐड करेंगे तो आपका कैपिटल इंक्रीज करेगा। अभी तो ना ही ये बीस हज़ार रुपये मिला है सामने से और ना ही चौबीस हज़ार रुपये, यानी कॉस्ट और प्रॉफिट दोनों मिला के जो सेलिंग प्राइस है ये अभी बिजनेस को मिला ही नहीं है। ठीक है, नहीं मिला है तो स्टॉक तो बेचे तो माइनस होगा बीस हज़ार, सामने से चौबीस हज़ार आएगा तो डेटर भी प्लस होगा चार हज़ार, ये तो समझ में आता है। लेकिन प्रॉफिट कैसे इंक्रीज कर गया? क्योंकि हम जो बना रहे हैं वो एक्रूअल सिस्टम से बनाते हैं और चाहे आपका कैश मिले या ना मिले उसे रिकॉर्ड करना पड़ता है, इसीलिए इस प्रॉफिट को हम क्या करेंगे, कैपिटल में ऐड कर देंगे, क्योंकि हम जो भी कर रहे हैं यहाँ पे एक्रूअल सिस्टम से कर रहे हैं, है ना। पैसा मिलेगा या नहीं मिलेगा हमें इसको रिकॉर्ड करना है। तो अगर मान लो कि हम ये बोलते हैं कि चार हज़ार रुपये हमें अभी तो मिला नहीं है, कैपिटल में नहीं ऐड करेंगे, तो हम कभी भी अपने true profit and loss and true financial position पर कभी भी हम पहुंच नहीं पाएंगे। इसलिए हम जो भी रिकॉर्ड करते हैं वो एक्रूअल सिस्टम से रिकॉर्ड करते हैं, मिले या ना मिले आपको रिकॉर्ड करना है। एक्सपेंस के लिए भी वही बात है, इनकम के लिए भी वही बात है। अगर एक्सपेंस हो रहा है, दिए हो या ना दिए हो, उसे रिकॉर्ड करना है, और इनकम अगर मिला हो या ना मिला हो उसे रिकॉर्ड करना है। तो चार हज़ार रुपये हम वहाँ पर ऐड कर दिए हैं। इस ट्रांजेक्शन का जो था आपका उस पर कैश पे कोई असर नहीं पड़ा क्योंकि कोई कैश रिसीव हुआ नहीं, तो ये हो जाएगा आपका ज़ीरो। और कोई आउटसाइड लाइबिलिटी भी इंक्रीज नहीं किया तो ये भी हो जाएगा ज़ीरो। तो नया समीकरण, न्यू इक्वेशन क्या बनता है वो अब हम वो देखते हैं। देखो न्यू इक्वेशन, बिजनेस में कैश कितना है, दो लाख चालीस हज़ार रुपया। मौजूदा हालात में बिजनेस के पास जो कैश है वो दो लाख चालीस हज़ार रुपया है। स्टॉक तो हमने बेच दिया, तो अब स्टॉक सेवेंटी थाउजेंड का बचा, नब्बे हज़ार में से बीस हज़ार का तो हमने बेच दिया, अभी अभी हमने बेचा, तो सत्तर हज़ार रुपये का स्टॉक बचा। अब सामने वाला बंदा हमको पैसा देगा, डेटर हमको पैसा देगा, तो डेटर जो पैसा देगा वो एक लाख चौबीस हज़ार रुपये देगा। पहले से एक लाख है, अब चौबीस हज़ार रुपये और देगा, तो एक लाख चौबीस हज़ार रुपये मिलेगा हमको। अभी तक आउटसाइडर को मैंने कोई भी पेमेंट नहीं किया है, क्वेश्चन में कोई भी पेमेंट करने को नहीं कहा है, तो मैंने कोई पेमेंट नहीं किया है। और अस्सी अस्सी हज़ार रुपये का क्रेडिटर अभी भी मौजूद है, और जो है कैपिटल वो इंक्रीज़ होके हो गया है three lakh fifty four thousand rupees, ये आपका कैपिटल हो गया है। अभी भी आप देखोगे तो आपका जो इक्वेशन है वो बिल्कुल टैली कर जाएगा, मैच कर जाएगा। चलो अब देखते हैं ट्रांजैक्शन नंबर फाइव क्या कहता है।
कहता है paid for rent four thousand and for salaries rupees eight thousand. Paid for rent rupees four thousand and लिखता है for salaries, for salaries rupees eight thousand. Rent paid किया गया है, बिजनेस ने क्या किया है, रेंट पे किया है। अब थोड़ा सा यहाँ पर हम बात करते हैं, इसको हटाते हैं पहले। देखिए अगर हम बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो बिजनेस ये जो चल रहा है, अब जाहिर सी बात है कि कोई भी अगर बिजनेस स्टार्ट करना चाहेगा तो वो बिजनेस जो है, आ, खुद का ज़मीन या खुद का उस पर बिल्डिंग बना करके नहीं करेगा। सारे लोग के पास इतना नहीं होता है पैसा कि वो खुद का ज़मीन खरीदे, फिर उस पर बिल्डिंग बनाए और फिर जाके बिजनेस स्टार्ट करें। बहुत सारा जो बिज़नेस है वो रेंट पे चल रहा है। तो यहाँ पर जो ये बिज़नेस चल रहा है, इस बिज़नेस को जो बिज़नेस है वो रेंट पे चल रहा है। तो रेंट पे करना है आपका यहाँ पर फोर थाउजेंड रुपीज़। बिज़नेस को कितना रेंट पे करना है, फोर थाउजेंड रुपीज़। हम ऑनर की बात नहीं कर रहे हैं, हम जो भी रिकॉर्ड करते हैं बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से रिकॉर्ड करते हैं। यही हमारा बिजनेस एंटिटी कंसेप्ट या सेपरेट एंटिटी कंसेप्ट कहता है। तो बिजनेस ने रेंट पे किया फोर थाउजेंड रुपीज़, ये बिजनेस के लिए एक्सपेंस है। क्या है? एक्सपेंस है, खर्च है। अच्छा, फिर बिजनेस के अंदर बहुत सारे एम्प्लॉय काम कर रहे हैं और उन एम्प्लॉय को सैलरी देना होता है और बिजनेस जो है वो अपने एम्प्लॉय को सैलरी देता है और ये सैलरी जो है वो बिजनेस के लिए क्या है, एक्सपेंस है। तो सैलरीज, रुपीज़ कितना है, एट थाउजेंड रुपीज़। ये आठ हज़ार रुपया भी बिजनेस के लिए क्या है, एक्सपेंस है। ठीक है, और मैंने आपको बताया था कि जो भी एक्सपेंस है वो कैश को भी घटाएगा और कैपिटल को भी डिक्रीज करेगा, उससे कैपिटल भी जो है आपका डिक्रीज होगा। तो आपका जो भी एक्सपेंस है उससे कैश भी घटता है और उससे कैपिटल भी आपका घटता है। चलो तो देखते हैं क्या आपका इस पे असर होता है। देखिए यहाँ पर कैश माइनस करेंगे, बिजनेस ने रेंट पे किया, एक्सपेंस है चार हज़ार रुपये, कैश माइनस करेंगे।
और सैलरी, बिजनेस ने अपने एम्प्लॉय को सैलरी पे किया आठ हज़ार रुपये, तो आठ हज़ार रुपये हम यहाँ पर सैलरी का एक्सपेंस के तौर पे माइनस करेंगे। अब जाहिर सी बात है कि अगर हम कैश दे रहे हैं निकाल करके, बिजनेस से कैश जा रहा है, तो एक बार चार हज़ार जा रहा है, एक बार आठ हज़ार रुपये जा रहा है, तो हम दो बार नहीं लिखेंगे, दोनों को जोड़ के एक साथ लिखेंगे कि टोटल बिजनेस से कैश कितना गया। तो टोटल बिजनेस से आठ और चार बारह हज़ार रुपये का कैश जा रहा है, तो हम सीधा माइनस कितना करेंगे, बारह हज़ार रुपये, ठीक है, एक साथ माइनस करेंगे दोनों एक्सपेंस को मिला के, तो बारह हज़ार रुपये यहाँ पे हमने कैश माइनस कर दिया। अच्छा, एक्सपेंस से क्या होता है कि कैपिटल भी डिक्रीज करता है, तो यहाँ पर हम माइनस कर देंगे बारह हज़ार रुपये कैपिटल से। अब क्यों कैपिटल डिक्रीज करता है, देखिए कोई भी आपका एक्सपेंस है, तो जब एक्सपेंस आप कोई भी खर्च करते हो तो इससे आपका प्रॉफिट भी कम होता है और उसी प्रॉफिट को आप कैपिटल में ऐड करते हो तो कैपिटल भी कम होगा। जैसे थोड़ा हम बात को समझते हैं, देखो मान लो कैपिटल है एक लाख रुपए का, अभी यहाँ पर छोड़ देते हैं, कैपिटल हम मान लेते हैं अभी कितना, एक लाख रुपए का कैपिटल है बिजनेस के पास, और प्रॉफिट हुआ बिजनेस को सपोज दस हज़ार रुपया, तो यही प्रॉफिट को हम कैपिटल में ऐड करते हैं तो कैपिटल इंक्रीज करता है। मान लो ये दस हज़ार का प्रॉफिट हम कैपिटल में ऐड किए प्रॉफिट, तो अब जाकर के जो ऑनर का पैसा बिजनेस में है यानी जो कैपिटल है वो क्या हो गया, एक लाख दस हज़ार रुपये हो गया, ठीक है। अच्छा मान लो कि अभी बिजनेस को जो है वो एक हज़ार रुपया कोई एक्सपेंस देना है, मान लो आपका यही रेंट और सैलरी मिला करके बिजनेस को एक हज़ार रुपये देना था, तो अगर एक हज़ार रुपये देना है तो इससे प्रॉफिट डिक्रीज़ करेगा और एक हज़ार जब दोगे तो प्रॉफिट हो जाएगा अब नौ हज़ार रुपये। जो बिज़नेस का इनकम है, जो रेवेन्यू है, उसमें से हम एक्सपेंस को घटा देंगे तो अब आपका जो है यहाँ पर प्रॉफिट हो गया नौ हज़ार रुपये, ठीक है। अब इस नौ हज़ार को अब हम प्रॉफिट में ऐड करेंगे, तो अब दस हज़ार की जगह कितना ऐड करेंगे, नौ हज़ार रुपये ऐड करेंगे, तो अब जो कैपिटल है वो एक लाख दस हज़ार से कितना हो जाएगा, एक लाख नौ हज़ार। तो जो भी एक्सपेंस हुआ उससे क्या होता है, प्रॉफिट डिक्रीज़ होता है और वही अल्टीमेटली जाके कैपिटल में ऐड होता है, तो एक्सपेंस की वजह से प्रॉफिट डिक्रीज़ हुआ जिससे कैपिटल भी आपका डिक्रीज़ करेगा, ठीक है। तो इसीलिए जो है आपका यहाँ पर कोई भी एक्सपेंस कैश को भी कम करता है और कैपिटल को भी कम करता है, क्योंकि जो भी एक्सपेंस है वो अल्टीमेटली आपके प्रॉफिट को कम करेगा, ठीक है। चलो तो यहाँ पे कैश माइनस हो गया और कैपिटल बारह हज़ार रुपये माइनस हो गया।
इस ट्रांजैक्शन का स्टॉक पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा, ज़ीरो रह गया। इस ट्रांजैक्शन का डेटर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, ज़ीरो हो गया। और इस ट्रांजैक्शन का आउटसाइड लायबिलिटी यानी क्रेडिट पे कोई भी असर नहीं पड़ा, तो ये भी आपका ज़ीरो हो गया। अब न्यू इक्वेशन क्या होता है, नया समीकरण क्या है? नया समीकरण, न्यू इक्वेशन मतलब बिजनेस का अब मौजूदा हालात क्या है। अब बिजनेस में बताइए कैश कितना है, तो दो लाख चालीस हज़ार रुपया का आपका बिजनेस में कैश है, जिसमें से बारह हज़ार रुपये तो आपका क्या हो गया, कैश घट गया, तो दो लाख अट्ठाईस हज़ार का अब कैश बचा। तो यहाँ पर हम जो है कैश प्लस करेंगे दो लाख अट्ठाईस हज़ार रुपया, माफ़ करिएगा, यहाँ पर हो गया दो लाख अट्ठाईस हज़ार रुपया कैश है, ठीक है। इसके बाद स्टॉक कितने का है, सत्तर हज़ार का मात्र अभी स्टॉक है, जिसको अभी हम मार्केट में बेच सकते हैं, अपने कस्टमर को बेच सकते हैं। सत्तर हज़ार का है, सत्तर हज़ार का सामान जो है वो कॉस्ट पे है, इसको हम जाहिर सी बात है प्रॉफिट में बेचेंगे। डेटर अभी कितना है, एक लाख चौबीस हज़ार रुपये, मतलब अभी बिजनेस को एक लाख चौबीस हज़ार रुपये नियर फ्यूचर में मिलेगा। आउटसाइड लाइबिलिटीज़ कितना है, एट्टी थाउजेंड, मतलब अभी क्रेडिटर को हमने कोई पेमेंट नहीं किया है, तो यहाँ पर अस्सी हज़ार रुपये का आउटसाइड लाइबिलिटीज़ है। और कैपिटल अब कितना हो गया, तो कैपिटल अब हो गया आपका three four two triple zero, यानी three lakh forty two thousand rupees जो है अब आपका कैपिटल आया। चलो अब आपका यहाँ पर एक लास्ट ट्रांजैक्शन है, गुड्स कॉस्टिंग जो है forty thousand sold for rupees thirty seven thousand for cash. यहाँ पर लास्ट ट्रांजैक्शन जो है वो क्या कहता है आपका, गुड्स का जो है वो कॉस्टिंग है, goods costing rupees forty thousand, चालीस हज़ार का सामान जो है वो क्या किया जा रहा है, बेचा जा रहा है, sold, sold for rupees thirty seven thousand. और कैसे बेचा जा रहा है, फॉर कैश, कैश में बेचा जा रहा है, ठीक है। अब क्या बनेगा, देखिए चालीस हजार का सामान बिजनेस बेच रहा है, ये है बिजनेस। और बिजनेस में बताइए अभी स्टॉक कितने का है, यानी कितने का बिजनेस अभी जो है गुड्स वो बेच सकता है। तो सत्तर हज़ार का सामान बेच रहा है, सत्तर हज़ार का स्टॉक बिजनेस के पास है।
इसमें से कितना का जो है गुड्स वो बेचा जा रहा है, तो बोलता है चालीस हज़ार रुपये के कॉस्ट का जो है गुड्स वो बेचा जा रहा है। तो चालीस हज़ार का सामान बिजनेस से निकल गया, कॉस्ट ये है कॉस्ट, चालीस हज़ार का सामान जो है निकल गया। तो बताइए स्टॉक कितने से कम हो जाएगा, फोर्टी थाउजेंड से, है ना, चालीस हज़ार से स्टॉक कम हो जाएगा। और बेचा कितने में जा रहा है, तो चालीस हज़ार का सामान ऐसे देखो कि चालीस हज़ार का सामान थर्टी सेवन थाउजेंड में यहाँ पर बेचा गया है, यानी बिजनेस को जाहिर सी बात है तीन हज़ार का लॉस हो, तीस, तीन हज़ार रुपये का लॉस हो रहा है। तो loss is equal to cost price minus selling price. कितने का सामान कॉस्ट है बताइए, फोर्टी थाउजेंड, तो फोर्टी थाउजेंड कॉस्ट है और बेचा कितने में गया है, माइनस सेलिंग प्राइस कितने में बेचा गया है, तो थर्टी सेवन थाउजेंड में जो है वो बेचा गया है। तो यहाँ पर सेलिंग प्राइस हो गया थर्टी सेवन थाउजेंड, चालीस हज़ार का सामान को सैंतीस हज़ार में बेच दिया गया, तो यहाँ पर तीन हज़ार रुपये का लॉस हो गया। कितने का सामान निकल गया, चालीस हज़ार का स्टॉक माइनस कर दिए हैं, तीन हज़ार रुपये का लॉस हुआ। जैसे profit is a source of additional capital, जैसे प्रॉफिट जो है वो कैपिटल को बढ़ाता है, वैसे लॉस जो है वो कैपिटल को घटाता है। तो यहाँ पर तीन हज़ार रुपये से हम यहाँ पे कैपिटल को माइनस कर देंगे, ठीक है। अगर प्रॉफिट होता तो प्लस करते हैं, चालीस हज़ार से ऊपर में बेचते हैं, मान लो फोर्टी वन थाउजेंड बेचते तो एक हज़ार रुपये कैपिटल में प्लस करते हैं, लेकिन अभी चालीस हज़ार से कम में बेचे हैं, थर्टी सेवन थाउजेंड में बेचे हैं, तो तीन हज़ार का लॉस है, जो कि हम कैपिटल में क्या करेंगे, रिड्यूस करेंगे, माइनस करेंगे। ओके, इसके बाद और क्या होगा, बोला है यहाँ पर साफ साफ कहा गया है कि कैश में बेचा गया है, यानी बिजनेस को कैश रिसीव हो गया कितना, thirty seven thousand rupees cash receive हो गया। तो कैश प्लस कर देंगे हम थर्टी सेवन थाउजेंड। तो देखो इधर आपका minus forty thousand and plus thirty seven thousand, तो थ्री थाउजेंड जो है माइनस में है और इधर भी थ्री थाउजेंड माइनस में है, यानी इक्वेशन तो बैलेंस कर जाएगा। और इसका, इस ट्रांजेक्शन का आउटसाइड लाइबिलिटीज पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा और डेटर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, ये आपका ज़ीरो हो जाएगा। अब जो है सारा ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो गया है। अब फाइनल इक्वेशन क्या होगा, अब मौजूदा हालात बिजनेस का क्या है, प्रेजेंट अब बिजनेस में कितना कैश है, कितना स्टॉक है, कितना डेटर है, कितना आउटसाइड लाइबिलिटीज यानी क्रेडिटर है और कितने का कैपिटल है, अब हम ये देखेंगे। और फाइनली हम सबको कंक्लूड करेंगे और हम बिजनेस के फाइनेंशियल पोजीशन को जानने की कोशिश करेंगे बैलेंस शीट प्रिपेयर करके। चलो तो अब हम देखते हैं कि क्या जो है आपका मौजूदा हालात है बिजनेस का। यहाँ पर two lakh twenty eight thousand rupees का कैश पहले से है एंड थर्टी सेवन थाउजेंड का जो है कैश वो अभी और आया है, तो दो लाख पैंसठ हज़ार रुपये का यहाँ पर जो है कैश है बिजनेस में। प्लस कर देंगे two lakh sixty five thousand rupees.
ठीक है, दो लाख पैंसठ हज़ार रुपये का यहाँ पर हो गया। और अब बताइए कि बिजनेस में स्टॉक कितने का है, तो चालीस हज़ार रुपये का स्टॉक कम हो गया, सामान बेच दिया गया, तो थर्टी थाउजेंड का और बचा, तीस हज़ार रुपये का स्टॉक और बचा, तीस हज़ार का स्टॉक है जिसको अभी भी बेचा जा सकता है। अब डेटर सामने वाले से कितना पैसा मिलना है, एक लाख चौबीस हज़ार रुपये मिलना है, इसे ये हो गया। आउटसाइड लाइबिलिटीज़ कितना है, एट्टी थाउजेंड रुपीज़ अभी क्रेडिटर को चुका है। क्वेश्चन में कहीं भी नहीं कहा है कि आउटसाइड लाइबिलिटीज़ को पेमेंट करना है, जबकि आउटसाइड लाइबिलिटीज़ को पेमेंट करने के लिए जो है पर्याप्त बैलेंस यानी जितना कैश होना चाहिए उससे कहीं ज़्यादा कैश है, दो लाख पैंसठ हज़ार रुपये का कैश है जिससे आउटसाइड लाइबिलिटीज़ यानी क्रेडिटर को पेमेंट किया जा सकता था, लेकिन क्वेश्चन में नहीं कह रहा है तो हम अपने मन से नहीं करेंगे पेमेंट, जबकि पेमेंट जानते हो आप, देख रहे हो कि किया जा सकता है। और कैपिटल कितना है अब, कैपिटल हो गया आपका three lakh thirty nine thousand rupees का कैपिटल हो गया। ठीक है, तो अब जो है आपका ये बना फाइनल इक्वेशन, क्योंकि इसके आगे कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं है तो ये बन गया आपका फाइनल इक्वेशन, फाइनल इक्वेशन। चलो बताइए, अभी मौजूदा हालात में बिजनेस के पास दो लाख पैंसठ हज़ार रुपये का कैश है, थर्टी थाउजेंड का स्टॉक है जिसको बेचा जा सकता है, डेटर से पैसा आएगा अभी एक लाख चौबीस हज़ार का, सामने वाले को पैसा देना है, अभी क्रेडिटर को अस्सी हज़ार चुकाना है, और जो ऑनर का कैपिटल है, ऑनर का पैसा जो बिजनेस में है वो three lakh thirty nine thousand rupees अभी है। ठीक है, तो आप टोटल करोगे एसेट साइड तो आपका आएगा फोर लाख नाइनटीन थाउजेंड, चार लाख उन्नीस हज़ार रुपये। इधर देखो टोटल करोगे, तीनों को मिला दोगे, इन तीनों को मिला दोगे टोटल एसेट तो कितना है four lakh nineteen thousand rupees इधर है। और इस साइड में अगर आप टोटल करोगे कैपिटल प्लस लाइबिलिटीज तो ये आएगा four lakh nineteen thousand rupees इधर भी है। ठीक है, तो चलो इसको, इससे हम एक फटाफट बैलेंस शीट जो है वो हम बनाते हैं। चलो तो अब, अब हम एक बैलेंस शीट प्रिपेयर कर लेते हैं। कैश कितना है दो लाख पैंसठ हज़ार रुपये का, स्टॉक तीस हज़ार रुपये का और डेटर एक लाख चौबीस हज़ार रुपये का। आउटसाइड लाइबिलिटीज क्रेडिटर अस्सी हज़ार का है और कैपिटल जो है वो है three lakh thirty nine thousand. तो इस अमाउंट से हमें मतलब है, बाकी ये सारे अमाउंट से कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पर हम इस सबको हटाते हैं और बैलेंस शीट आपको हम यहाँ पे प्रिपेयर करके दिखाते हैं।
चलो, बैलेंस शीट क्या दिखाता है? बैलेंस शीट फाइनेंशियल पोजीशन को दिखाता है। बैलेंस शीट एज एट, यहाँ पे जो डेट होगा वो लिखेंगे, फिलहाल कोई डेट नहीं है इसलिए यहाँ पर हम ये कुछ नहीं लिखेंगे, खाली छोड़ देंगे। और ये हो गया आपका बैलेंस शीट का फॉर्मेट। ये साइड आपका एसेट साइड होता है, राइट हैंड साइड एसेट लिखेंगे, अमाउंट, और यहाँ पे लायबिलिटीज़, लायबिलिटीज़ में आप कैपिटल प्लस लायबिलिटीज़ भी फिलहाल अभी लिख सकते हैं। चलो कैश, अब एसेट साइड में क्या है? कैश है, स्टॉक है और आपका डेटर है। लिखते हैं कैश, स्टॉक और डेटर्स। कैश कितना है अभी देखो, मौजूदा हालात में दो लाख पैंसठ हज़ार रुपये का कैश है, कैश लिखते हैं two lakh sixty five thousand rupees. Stock है थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का, थर्टी थाउजेंड स्टॉक, एंड जो डेटर है वो है आपका one lakh twenty four thousand rupees. इसके बाद इधर आते हैं, कैपिटल कितना है, ऑनर्स का कैपिटल लाइबिलिटी साइड में three lakh thirty nine thousand rupees, and जो आपका आउटसाइड लाइबिलिटीज़ यानी जो क्रेडिटर्स है यहाँ पे वो है एटी थाउजेंड रुपीज़। टोटल कितना हो जाएगा? Four lakh nineteen thousand rupees इस साइड भी, और four lakh nineteen thousand rupees आपका इस साइड भी। तो बैलेंस शीट आपका टैली कर गया। क्या फाइनेंशियल पोजीशन है बिजनेस का? तो फाइनेंशियल पोजीशन ये है कि कैश आपका दो लाख पैंसठ हज़ार का है, स्टॉक तीस हज़ार का है, डेटर एक लाख चौबीस हज़ार का है, कैपिटल आपका, अ, three lakh thirty nine thousand का है और क्रेडिटर अस्सी हज़ार का है। मात्र आउटसाइड लाइबिलिटीज़ जो है वो अस्सी हज़ार का है। मतलब जो आपका बिजनेस है वो अच्छे फाइनेंशियल पोजीशन में दिख रहा है। तो ये आपका बैलेंस शीट है। आज के वीडियो में इतना ही। एग्जाम्पल नंबर नाइन हम लोगों ने सॉल्व कर लिया है। अब हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट वीडियो से। Thank you.